मैं मंगला प्रसाद निषाद आपका हमारे YouTube channel M P N online study पर स्वागत है। आज मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जिस टॉपिक के बारे में बात करेंगे उसका नाम है सैल एवं बैटरी। जी हाँ, सैल और बैटरी जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण चैप्टर है, चाहे आप इलेक्ट्रीशियन में हो, इलेक्ट्रिकल में हो, इलेक्ट्रॉनिक में हो और फिटर फर्स्ट ईयर। जी हाँ, ये सिलेबस जो है <clears throat> ITI वालों के लिए सैल एवं बैटरी जो है बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं साथियों। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और ITI की तैयारी करते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे जो क्वेश्चन हर बार लगभग एग्जाम में आते हैं। <clears throat> तो पहला क्वेश्चन देखते हैं साथियों। पहला क्वेश्चन आप देखें ये कि एनसीवीटी 2017 में आया हुआ क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है, सूखी बैटरी का धनात्मक ध्रुव जो होता है किस धातु का या किस मटेरियल का बना होता है। जी हाँ, सूखी जो बैटरी होती है उसका जो धनात्मक पॉजिटिव होता है वह किस मटेरियल का बना होता है। ऑप्शन ए है कार्बन, ऑप्शन बी है तांबा, ऑप्शन सी है जिंक और ऑप्शन डी है मरकरी। तो आपको इसमें से राइट आंसर बताना है कि सूखी ध्रुव का जो धनात्मक ध्रुव होता है सूखी बैटरी का वह किस मटेरियल का बना होता है। तो आपका राइट आंसर होगा साथियों ए कार्बन, जो कि बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। हर बार लगभग एग्जाम में या वाइबे में पूछ लिया जाता है। तो अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल पर लास्ट तक बने रहे वीडियो पर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। द्वितीय सेलों की ऊर्जा, फिर उसके बाद डाट है आपको भरना है, से नवीनीकरण किया जाता है। द्वितीय सेलों की ऊर्जा प्रायः जो है नवीनीकरण किया जाता है। ऑप्शन ए है इसमें से धारा गुजारना, ऑप्शन बी है इसे गर्म करना, ऑप्शन सी है इसका बिल्कुल नवीनीकरण नहीं किया जा सकता, ऑप्शन डी है इसके रासायनिक को नवीनीकरण किया जा सकता है। जी हाँ, जो द्वितीयक सेल होते हैं उसमें प्राय जो ऊर्जा होता है नवीनीकरण किया जा सकता है। क्या है आपका राइट आंसर? तो साथियों राइट आंसर जो होगा इसमें वह होगा ए, इनमें से विद्युत धारा को गुजारना से नवीनीकरण किया जाता है। आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन पे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन एनसीवीटी 2017 में आया हुआ क्वेश्चन है। जब हम सेलों को समांतर क्रम में जोड़ते हैं, जी हाँ, जब हम सेलों को समांतर क्रम में जोड़ते हैं तो क्या होता है, बैटरी में सेलों के अंदर क्या होती है, धारा की क्षमता जो होती है घटती है, जो हमें परिणाम प्राप्त होता है, धारा की क्षमता बढ़ जाती है और धारा की जो ई एम एफ होता है, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स होता है, बढ़ता है और ई एम एफ जो होता है घटता है। आपको बताना है। तो राइट आंसर जो होगा वह बी होगा। जी हाँ साथियों, धारा की जो क्षमता होती है वह बढ़ जाती है। जब हम दो सेलों को समांतर क्रम में जोड़ेंगे तो धारा की जो क्षमता होगी वह बढ़ जाएगी। और यह क्वेश्चन जो है आपके ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिकल वाइवा और एग्जाम में ज़रूर आते हैं या पूछा भी जाता है। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। चौथा क्वेश्चन है, जब किसी इलेक्ट्रोलाइट में विद्युत धारा प्रवाहित होती है और कुछ रासायनिक क्रियाएं होती हैं तो इस विधि को क्या कहते हैं? जहां जब किसी इलेक्ट्रोलाइट में विद्युत धारा प्रवाहित होती है और कुछ रासायनिक क्रिया भी होती है तो हम इस विधि को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए है आपका प्रकाश संश्लेषण, ऑप्शन बी है विद्युतीय अपघटन और ऑप्शन सी है विद्युतीय चुंबक और ऑप्शन डी है विद्युतीय रसायन। तो आपका राइट आंसर जो होगा साथियों वह बी है। राइट आंसर आपका बी है विद्युतीय अपघटन। जी हाँ, विद्युतीय अपघटन जो है वह राइट आंसर है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। 19 महत्वपूर्ण क्वेश्चन है साथियों जो हर बार लगभग एग्जाम में पूछे गए हैं और पूछे भी जाते हैं। अगर आप ITI कर रहे हैं तो आप जरूर से जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लास्ट तक बने रहे। और हाँ साथियों, आप कमेंट में ज़रूर बताएंगे आपको कितने क्वेश्चन के जो आंसर थे वो पता थे। तो अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग इनमें से किस पर होती है? जी हाँ, जो इलेक्ट्रोप्लेटिंग होती है वह किस पर होती है? ऑप्शन है केवल कैथोड पर, ऑप्शन बी है केवल एनोड पर, ऑप्शन सी है कैथोड और एनोड दोनों पर, और ऑप्शन डी है एनोड या कैथोड। तो साथियों राइट आंसर इसमें जो है आपका वह ए है केवल कैथोड पर। जी हाँ, जो इलेक्ट्रोप्लेटिंग अर्थिंग की जाती है वह केवल कैथोड पर की जाती है। तो अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, बिजली घरों में किस भंडारण बैटरी का सामान्यतः प्रयोग किया जाता है? जी हाँ, जो बिजली घर होती है उसमें किस भंडारण बैटरी का सामान्यतः प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन ए है आपका nickel cadmium battery, option B है zinc carbon battery, option C है लेड एसिड बैटरी और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो बिजली घरों में जो भंडारण की जाती है बैटरी में वह की जाती है सामान्यतः लेड एसिड बैटरी की। आपका राइट आंसर सी है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगर आपको किसी भी प्रकार से किसी भी क्वेश्चन में दिक्कत हो साथियों आप कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, सेकेंडरी सेल की क्षमता की इकाई है। जी हाँ, जो सेकेंडरी सेल की क्षमता की इकाई होती है, ऑप्शन ए है वोल्ट मीटर, ऑप्शन बी है किलोवाट, ऑप्शन सी है वाट घंटा और ऑप्शन डी है एम्पियर घंटा। तो आपका राइट आंसर जो होगा साथियों डी होगा, एम्पियर घंटा। जी हाँ, सेकेंडरी सेल में जो क्षमता की इकाई है वह क्या है, एम्पियर घंटा होती है। और यह एनसीबीटी 2015 में आया हुआ क्वेश्चन है। तो साथियों जितने भी क्वेश्चन एग्जाम में आए हैं हम सिर्फ उसी क्वेश्चन को लेके आए हैं और जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं। तो चलते हैं अब हम अगले क्वेश्चन पे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, क्षय को रोकने के लिए लीड एसिड बैटरी के टर्मिनल पर कौन सा पदार्थ लगाया जाता है? जी हाँ, क्षय को रोकने के लिए जो लीड एसिड बैटरी होती है उसके टर्मिनल टर्मिनल पर कौन सा पदार्थ लगाते हैं? ऑप्शन ए है अमोनियम सल्फेट, ऑप्शन बी है सिलिका सल्फेट, ऑप्शन सी है पेट्रोलियम जेली और ऑप्शन डी है सल्फर पाउडर। तो आपका राइट आंसर जो है वह है साथियों पेट्रोलियम जेली। जी हाँ, हम क्षय को रोकने के लिए बैटरी के जो टर्मिनल पॉइंट होते हैं, कैटो प्लस और माइनस दो जो दो टर्मिनल होते हैं, हम उस पर पेट्रोलियम जेल जेली को लगाते हैं ताकि उसका जो क्षय हो वह कम हो टर्मिनल पर। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। नवा क्वेश्चन जो कि महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, लेड एसिड बैटरी में प्रयुक्त विद्युत अपघट्य है। जी हाँ, जो लेड एसिड बैटरी होती है उसमें कौन सा विद्युत अपघट्य जो है प्रयुक्त होता है। एनसीबीटी 2017-16 का आए हुए क्वेश्चन है साथियों। ऑप्शन ए है आपका silver potassium cyanide, option B है तनु सल्फ्यूरिक अम्ल, ऑप्शन डी है अमोनियम क्लोराइड और ऑप्शन डी है पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। तो आपका राइट आंसर जो है साथियों वह बी है तनु सल्फ्यूरिक अम्ल। जी हाँ, तनु सल्फ्यूरिक अम्ल जो है एसिड बैटरी में प्रयुक्त होता है। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। दसवां क्वेश्चन जो कि एनसीबीटी 2016 में आया हुआ क्वेश्चन है। लिथियम सेल में पॉजिटिव इलेक्ट्रोड के रूप में प्रयुक्त सामग्री है। जी हाँ, लिथियम सेल में जो पॉजिटिव इलेक्ट्रोड होती है उसके रूप में प्रयुक्त सामग्री कौन सी है? तो ऑप्शन ए है आपका लिथियम, ऑप्शन बी है कार्बन, ऑप्शन सी है जंक जिंक और ऑप्शन डी है मैग्नीज डाइऑक्साइड। तो साथियों राइट आंसर कौन सा है? पॉजिटिव इलेक्ट्रोड के रूप में प्रयुक्त सामग्री कौन सी है साथियों? तो कार्बन जो है आपका राइट आंसर है। जी हाँ, आपका बी जो है राइट आंसर है। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन पे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, बैटरी की क्षमता व्यक्त की जाती है। जी हाँ, जो बैटरी की क्षमता होती है वह किसमें व्यक्त की जाती है? ऑप्शन ए है वाट आवर में, ऑप्शन बी है एम्पियर प्रति सेकंड में, ऑप्शन डी है एम्पियर आवर में और ऑप्शन डी है किलो वाट में। तो बैटरी की जो क्षमता होती है वह किसमें व्यक्त की जाती है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, एनसीबीटी 2016 में आया हुआ क्वेश्चन है। तो आपका जो राइट आंसर होगा साथियों वह होगा एम्पियर आवर में। बैटरी की जो क्षमता होती है वह एम्पियर आवर में व्यक्त की जाती है। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन पे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, विद्युत के एक कूलाम द्वारा तत्व के द्रव्यमान को इलेक्ट्रोलाइट से मुक्त करना कहलाता है। जी हाँ, आपका ऑप्शन है विद्युत की मात्रा, ऑप्शन ए है विद्युत की मात्रा, ऑप्शन बी है विद्युतिक रासायनिक रसायन तुल्यांक, ऑप्शन सी है वैद्युतिक आवेश और ऑप्शन डी है वैद्युतिक रसायन कथन। जी हाँ, विद्युत के एक कूलाम द्वारा जो तत्व के द्रव्यमान को हमें इलेक्ट्रोलाइट से मुक्त करना जो है क्या कहलाता है? तो आपका जो राइट आंसर होगा वह बी होगा, विद्युत रसायन तुल्यांक कहलाता है। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। यह क्वेश्चन साथियों आप देख रहे हैं एनसीवीटी 2015 में आया हुआ क्वेश्चन है। तो आगे क्वेश्चन पे चलते हैं, अगले क्वेश्चन पे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, जब बैटरी बहुत कम दर पर चार्ज की जाती है, जी हाँ, जब बैटरी को बहुत कम दर पर चार्ज करते हैं तब बैटरी के चार्ज करने की विधि क्या कहलाती है। जी हाँ, जब हम बैटरी को बहुत कम दर पर चार्ज करते हैं तो बैटरी चार्ज करने की विधि क्या कहलाती है। ऑप्शन ए है रेक्टिफायर विधि, ऑप्शन बी है स्थिर करंट विधि, ऑप्शन सी है ट्रिकल चार्ज विधि और ऑप्शन डी है स्थिर वोल्टेज विधि। तो आपका राइट आंसर जो होगा साथियों वह होगा सी, ट्रिकल चार्ज विधि। जब हम बैटरी को बहुत कम दर पर चार्ज करते हैं तो इसे हम ट्रिकल चार्ज विधि के नाम से जानते हैं। तो आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन पे बात करेंगे। सो पंद्रह नंबर का क्वेश्चन, वह प्राइमरी सेल कौन सा होता है जिसका सेल्फ लाइफ सबसे लंबा होता है। जी हाँ, वह प्राइमरी सेल कौन सा है जिसका सेल्फ खुद का लाइफ जो है सबसे लंबा होता है। ऑप्शन ए है लिथियम सेल, ऑप्शन बी है एल्काइन सेल, ऑप्शन सी है मरकरी सेल, मरकरी सेल और ऑप्शन डी है साथियों कार्बन जिंक सेल। तो आपका राइट आंसर जो है साथियों वह है ए, राइट आंसर है लिथियम सेल। जी हाँ, वह प्राइमरी सेल जो है लिथियम जो है वह सेल्फ की लाइफ जो होती है सबसे ज़्यादा होती है और ये एनसीबीटी 2015 में आया हुआ क्वेश्चन है। तो अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करने। सत्रह नंबर पे क्वेश्चन, इलेक्ट्रोलाइसिस प्रोसेस में जमा द्रव्यमान यम की गणना करने के लिए कौन सा सूत्र हम लगाते हैं। जी हाँ, इलेक्ट्रोलाइसिस प्रोसेस में जमा द्रव्यमान के यम को गणना करने के लिए हम कौन सा सूत्र जो है लगाते हैं। ऑप्शन है M is equal to I T upon Z, option B है M is equal to Z I T, option C है M is equal to Z T upon I, option D है M is equal to Z I upon T. तो साथ में जो राइट आंसर होगा वह बी है M is equal to Z I T. जी हाँ, यम को गणना करने के लिए हम इसी सूत्र को लगाते हैं M is equal to Z I T. अब चलते हैं, यह बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है साथियों, आप देख रहे हैं एनसीबीटी 2015 और 14 में आया हुआ क्वेश्चन है। अब चलते हैं हम अगले क्वेश्चन पे बात करने। अगला क्वेश्चन है, पूरी तरह से डिस्चार्ज और लंबे समय से रखे गए बैटरी को चार्ज करने के लिए किस प्रकार की पद्धति का इस्तेमाल होता है। जी हाँ, पूरी तरीके से डिस्चार्ज और लंबे समय तक रखे गए बैटरी को चार्ज करने के लिए हम किस पद्धति का इस्तेमाल करते हैं। एनसीवीटी 2015 में आया हुआ क्वेश्चन है और यह क्वेश्चन आपके वाइवा में और इंटरव्यू में भी पूछा जा सकता है। तो ऑप्शन ए है आपका ट्रिकल चार्ज, ऑप्शन बी है कांस्टेंट वोल्टेज, ऑप्शन सी है कांस्टेंट चार्ज और ऑप्शन डी है रेक्टिफायर चार्जिंग। तो आपका राइट आंसर जो होगा साथियों वह होगा ट्रिकल चार्ज। ये जो है राइट आंसर है। अगर बैटरी जो है पूरी तरह से डिस्चार्ज है और लंबे समय से रखी गई है तो हम उस बैटरी को चार्ज करने के लिए जिस पद्धति का प्रयोग करते हैं उसे हम ट्रिकल चार्ज पद्धति के नाम से जानते हैं। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, हम बात करने। अगला क्वेश्चन है सल्फेशन को रोकने के लिए, जी हाँ, सल्फेशन को रोकने के लिए टर्मिनल पोस्ट पर कौन सी सामग्री लगाई जाती है? जी हाँ, जो सल्फेशन होता है उसको रोकने के लिए हम टर्मिनल के पोस्ट पर कौन सी सामग्री को लगाते हैं? तो ऑप्शन ए है अमोनियम सल्फेट, ऑप्शन बी है सिलिका सल्फेट और ऑप्शन डी है पेट्रोलियम जेली, ऑप्शन डी है सल्फर पाउडर। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एनसीवीटी 2015 में आया हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन सी आपका राइट है आंसर है। इसके पहले भी हम इस क्वेश्चन को लगभग बात कर चुके थे, इसी से मिलता जुलता क्वेश्चन था। तो सल्फेशन को रोकने के लिए जो है हम पेट्रोलियम जेली का इस्तेमाल करते हैं दोनों सिरों पर। तो आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं जो कि आखिरी क्वेश्चन है साथियों, महत्वपूर्ण क्वेश्चन भी है और ये एनसीवीटी 2014 में आया हुआ क्वेश्चन है। निम्न में से एक लेड एसिड बैटरी में ऋणात्मक प्लेट का पदार्थ होता है। जी हाँ, निम्न से एक लेड एसिड बैटरी में जो ऋणात्मक प्लेट का पदार्थ होता है वह किसका बना होता है? ऑप्शन ए है लेड सल्फेट जिसका सूत्र है P B S O four, option B है कार्बन छड़, ऑप्शन सी है निकिल क्रोमियम और ऑप्शन डी है शुद्ध लेड जिसे हम रासायनिक नाम पीबी के नाम से जानते हैं। तो लेड एसिड बैटरी में जो ऋणात्मक प्लेट का पदार्थ होता है साथियों वह शुद्ध लेड का बना होता है और जो पॉजिटिव होता है वह किसका बना होता है साथियों? जो पॉजिटिव होता है, पॉजिटिव टर्मिनल, वह आपका कार्बन का बना होता है। तो कैसी लगी आपको हमारी वीडियो आप कमेंट बॉक्स में बताएं। अगर आपको लगे कि इस वीडियो से आपके दोस्तों को हेल्प मिल सकती है तो दोस्तों अपने साथियों के पास इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप ITI से तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे वीडियो पर लास्ट तक बने रहे। जी हाँ, अगर आप ITI से पॉलिटेक्निक करना चाहते हैं फिर भी आप हमारे चैनल पर लास्ट तक बने रहे। किसी भी प्रकार से आपको दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। फिर मिलते हैं साथियों अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।